यूटूब के लेटिस्ट वीडियोज, ब्रेक आउट स्टॉक्स और जो कुछ भी मैं यहाँ सेर नहीं कर पा रहा हूँ, साथ साथ स्टॉक मार्केट ये लेटिस्ट न्यूज के लिए टेलिग्राम चैनल को जरूर जोईन करें, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, स म्यूज के हैं निफटिं लेटि में अवरे लेटिन करें, बेनल अब्राफ करने का скаж के बुरूरी क्योंकि जो banking sector है उस पे lockdown का असर जादा परा है कहीं कहीं बैंक जो ICIC बैंक है उसके नमबर काफी अच्छे आई थी लेकिन जो HDFC बैंक है उसका नमबर उतना बहतर नहीं था आप देखिये जो bank nifty इसमें सबसे जाता जो contribution है वह HDFC बैंक का ही है अब HDFC बैंक की यहाँ पार परपॉंब कर इसलिए हमें बैंक निफ्टी भी अपने लो से अभी चेहां बनाया था बैंक निफ्टी वह 16,000 का बनाया था वहां से 135% तक का राइली दिखाया बैंक निफ्टी तो वहीं निफ्टी भी अपने लो से 131% का राइली किया है जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको दिखाया था यह जो परसेंटेज है अगर आप यहाँ पर कैल्कुलेट करेंगे तो जो निफ्टी है वो भी एप्रॉक्स उतना ही है जितना कि आपन 35% तक का यहाँ राइली कर चुका है इसका एक मुख्यकार्म यह है कि निफ्टी से बैंक निफ्टी में ज़्यादा गिरावर देखने मिला था पैंडिमिक में तो यहाँ से बैंक निफ्टी काफी जल्ग 135% का राइली किया जबकि निफ्टी बाद में 131% का अभी राइली किया है लेकिन यहाँ पर देखा गया है कि पिछले कुछ समय से Nifty लगातार यहाँ पर परफॉम कर रहा है जबकि Bank Nifty परफॉम नहीं कर रहा है Bank Nifty पूरी तरह से Side Bill है जबकि Nifty यहाँ पर देखे लगातार New High Create कर रहा है तो उसका कारण है कि Nifty जो है IT सेक्टर परफॉम नहीं कर पाया है जबकि ICC Bank के नेमर काफी अच्छे आए थे तो ICC Bank थोड़ा बहुत तो स्ट्रॉम है जबकि और सारे Bank काफी ज्यादा वीक है मतब साइड वेक चलगा है इसलिए अभी तक बेंक निफ्टी जर आउट परफॉम नहीं कर पाया है तो जो banking sector के स्टॉक है अभी भी आपको काफी अंडर वैलूड प्राइस मिलना है और किसी करेक्शन में मिलता है तो निश्ची दूरूप से आप बेंक निफ्टी के स्टॉक को बायर कर सकते हैं जैसे बेंक निफ्टी यहां पर सेटी सिजार साथ सो पचास को क्रॉस करता है तो फिर यहां पर एक जबरदस्त ब्रेक आउट होगा और फिर यहां पर बेंक निफ्टी एक तम स्ट्रॉंग ग्रूप से बुलिस हो जाएगा तो जैसा कि अभी पैटर्न जो बन रहा है अभी भी बेंक निफ्टी का पैटर्न बुलिसिंग है यहां पर अपना फरवड़ी में हाय लगाने के बाद काफी अच्छा गिरावट इसमें देखने मिला लगवग यहां पर 700 पाइंट का गिरावट था उस गिरावट के बाद काफी अच्छा पैटर्न बिला है और यह पैटर्न पूरी तरह से बुलिस मुवमेंट अमाला है यहां पर जैसे ही अपने रेसिस्टेंस को ब्रेक करता है जो की है 37,750 अल्टाइम हाई का रेसिस्टेंस तो एक जवरदस तेजी हमें बेंक निफ्टी में देखने मिलेगा त यहां पर जब यह ब्रेक आउट करेगा तो यहां पर जो हमारा टार्गिट होगा वो होगा 2000 का तो समस्जा है यहां से अभी इसको कम से कम 500 पॉइंट से 400 पॉइंट से एस्टेंस को उपर जाना है तो यह अकरेला एक स्टॉक है जो कि बैंक निफ्टी को भी उपर ले से स्ट्रॉंग दिख रहा है लेकिन अभी छाट पैटल उतना इस्ट्रॉंग नहीं कि यह पर ब्रेक आउट हो सके उसके बाद जो दोसरा है वह सार्ट वह जो लो बन रहा है वो भी higher low बना है और higher high बना रहा है तो यह यहाँ पर जवर्दस तेजी दिखा सकता है जो कि bank nifty और nifty धोनों को यह भी उपर ले जाता है इसका विकल पेमिशन काफी अच्छा है nifty में भी और bank nifty में भी उसके बाद आते हैं SBI SBI भी अपने all time high के आसपास ही ट्रेट कर रहा है तो यहाँ पर SBI में भी थोरा सा sideways momentum देखने मिला है तो SBI भी उतना strong ही है जितना कि SSE bank और अगर SBI यहाँ पर 470 के ऊपर निकलता है तो निसी रूप से गजब तेजी देखने मिलेगा जो कि यहाँ से काफी ऊपर का point है तो निसी रूप से bank nifty को काफी ऊपर ले जागा अगर यहाँ पर यह ब्रेक आउट थोड़ा सा मतलब है एसजेशी बेंक से ज्यादा स्ट्रॉंग है जबकि ICC bank से इसका विचार्ट भी गई क्योंकि यह अपने all time high को देखी यहाँ पर क्रॉस करने के कोशिस किया लेकिन यह क्रॉस भी कर पाया मतलब सस्टेंड नहीं कर पाया अपने all time high के ऊपर यहाँ से यहां पर गरे क्रेक्सिं देखने मिला यह हो शकता है यहां से ही रिटेस्ट करें इस लेवर को इसका जो पिछला डा raspberry मेंटम दिखाए पफिर यह निटी बेंक यहां अपने देखा पी जादा वी है कोटक में अभी यहां पर इस्टॉंग रेसिस्टेंट जो है वह है एटीन हंदिट फोटी का फिर यहां पर जो इसका और टाइम हाई है तू थूजन फिफ्टी टू रूपी उसको क्राउस करना पड़ेगा तो एस्टी एकसी चार्ट पर काफी वीक है लेकिन रिसेंट टाइ लेक हो गया स्वियाई हो गया कोटक यह सारे स्टॉंग जब चलेंगे तो निफ्टी और निफ्टी बैंक दुरू को ऊपर लेकर जाएंगे फिर उसके बाद आता है इंडसींट बैंक यह लिए इंडसींट बैंक भी चार्ट काफी विक है पूरी तरह से यहां सकता है अगर यहां तक भी यह जर्म नित्ताइक करता था निफ्टी बैंक और निफ्टी और निफ्टी को ओपर ले जाने में तो काफी कुछ हैल्प करेंगे आप यहां बात करते हैं बैंक इसके बंक निफ्टी परसंट अकेलिए है SDFC फिर ICC बेंक देखिए 6.7 परसंट एक्सेस बेंक देखिए 2.73 कोटक बेंक देखिए 3.46 फिर SBI देखिए 2.2 फिर इंडेसिंट बेंक 0.81 तो यहां पर 24-25 परसंट के आस पास आता है बेंकिंग सेक्टर के स्टॉक तो जब बेंकिंग सेक्टर परफॉर्म करेगा मतलब बेंकिंग स्टॉक्स परफॉर्म करेंगे यह जो 5 लिडिंग बैंक है मतलब छे लीडिंग बैंक है इस लेस में से पांच ही परफॉर्म करता है तो निश्चित रुप से निफ्टी को एक जमरदस मुवमेंटम देगा बैंक निफ्टी को भी इसलिए जब बैंक निफ्टी हमारा बुलिस होता है अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो बैंक नि निफ्टी में तो यहाँ पर निफ्टी को भी बैंक निफ्टी ने ऊपर ले गया वन साइडेंग देखें हम यहाँ पर बैंक निफ्टी से निफ्टी में चलते हैं तो निफ्टी में भी आप देखेंगे यहाँ पर सेप्टेंबर 2020 से लेकर के यहाँ परबड़ी 16 फरबड 2021, यहां से one sided momentum, यह one sided momentum कहां साय था, bank nifty के चलने से, तो जब bank nifty का stock चलेगा, तो यह nifty को और ज़्यादा strong कर देगा, तो जब bank nifty strong हो, साथी साथ, nifty के और सारे जो IT हो गया, MCG हो गया, यह सारे sector भी strong होने चाहिए, तब ही यह rocket की तरह ऊपर चलेगा, तो जब nifty police होगा, अ FMCG हो गया, वो थोड़ा भी help कर देते हैं, तो यह यहां से काफी देजी देखने मिलेगा, मतब काफी ज़्यादा nifty आपको bullish होतावा दिखेगा, तो यहां को होता है, कि अगर nifty हमारा bullish होता है, मतब market bullish होता है, तो आप stock specific हो जाएए, कई सारे stocks यहां से अगर momentum होता है, त आपको double, triple होते हुए देखने मिलेंगे, फिर से अगर banking sector चल परता है, तो nifty और bank nifty में काफी strong relation है, जब bank nifty perform करेगा, तो nifty के जो भी IT pharma और FMCG है, थोड़ा बहुत भी help करेगा, तो nifty bank nifty से काफी ज़्यादा better perform करेगा, तो उमीद करते हैं, कि यह video आपके लिए helpful लगा होगा, कि अगर bank nifty यहाँ perform करता है, तो निश्चत रूप से आपको और खाके बहतरी return यहाँ देता हुआ, देखने मिलेगा, आपके जो भी portfolio में stocks है, तो वीडियो को like और share जरूर कीजेगा, और इस तरह के educational और informative वीडियो को देखने के लिए चैनल को subscribe कर लेजेगा,